अब जैसे यहाँ पे लिखा है छात्र लड़के डांसर, तो देखिए छात्र लड़के डांसर, देखिए अब लड़का छात्र भी हो सकता है, डांसर हो सकता है, डांसर जो है छात्र भी हो सकता है, लड़का भी हो सकता है। मीन्स छात्र लड़के ये तीनों आपस में सब कुछ हो सकते हैं, ये तीनों एक जात के हैं, तीनों एक समान हैं। तो मैंने आपको बताया था कि ये तीनों कॉमन वाला बनेगा, ठीक है। इसी तरह इंजीनियर, टीचर, सिंगर, ये भी तीनों एक एक जात के हैं, क्योंकि इंजीनियर देखिए पढ़ाता भी है, टीचर भी पढ़ाता है, और जो सिंगर होता है ये भी तो किसी को पढ़ाता है। मीन्स तीनों ये एक ही जाति के हैं, है ना। ये समझ लीजिए, या आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि एक इंजीनियर जो है सिंगर भी हो सकता है, मीन्स टीचर को भी गाना गाना आता है, इंजीनियर भी गाना सुनता है, है ना। मीन्स ये तीनों लगभग एक ही जाति के हैं, तो इस तरह बन जाएगा। अगर बात कर लें डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर, अब इसमें अलग हो गया इंजीनियर टीचर। देखिए इंजीनियर टीचर इसमें भी था, इंजीनियर टीचर इसमें भी था, लेकिन इसमें सिंगर था। मीन जैसे अब हम ही हैं या आप ही हैं, तो आप पढ़ाई के साथ साथ गाना गा सकते हैं, ये छोटू मोटू काम कर सकते हैं, लेकिन एक साथ दो डिग्री, जैसे लिखा है यहाँ पे, लेकिन दो डिग्री एक साथ नहीं ले सकते हैं। जैसे अब इंजीनियर हो गया, टीचर हो गया, सिंगर हो गया, है ना। अब इंजीनियर टीचर जो है, इंजीनियर भी टीचर हो सकता है और टीचर भी इंजीनियर हो सकता है, क्योंकि इंजीनियर भी तो पढ़ाता है और टीचर भी पढ़ाता है, और ये दोनों जो है सिंगर भी गा कर सकते हैं, तो इसलिए तीनों का ये बन जाएगा। लेकिन बात करें डॉक्टर और इंजीनियर टीचर, देखिए अब बात करें डॉक्टर की, डॉक्टर इसमें आ गया, अगर डॉक्टर ना होता तो बात बन जाती, लेकिन डॉक्टर आ गया तो डॉक्टर और इंजीनियर आप किसी भी फील्ड की तैयारी देखिए कर सकते हैं एक ही बार में, मतलब एक साथ आप दो डिग्री नहीं ले सकते। तो डॉक्टर इंजीनियर टीचर, तो इसमें ये बन जाएगा, है ना, कि मीन्स टीचर का मतलब टीचर के अंतर्गत टीम क्या काम पढ़ाना है, तो ये देखिए ये हो गया हमारा टीचर, और ये हो गया इंजीनियर, ये हो गया डॉक्टर। मीन्स पढ़ाने का काम दोनों करते हैं, लेकिन दोनों क्या है, अलग अलग हैं। टीचर हो गया बीच में, डॉक्टर इंजीनियर हो गया अलग अलग। अब बात करते हैं वुमेन डॉक्टर सिंगर। अब देखिए ये भी तीनों एक सम एक ही जाति के हैं, क्योंकि इसमें देखिए वुमेन है, सिंगर है, डॉक्टर है। अब देखिए तीनों एक ही जात के कैसे आप पूछ सोच रहे होंगे, है ना, कि ये कैसे हैं। तो तो वुमेन देखो डॉक्टर हो सकती है, लड़कियाँ जो है डॉक्टर हो सकती हैं, हो सकती हैं, और सिंगर, सिंगर तो मैंने बताया आपको चुटुर पुटुर है, ये भी हो जाएंगे, इसलिए इसका जो है तीनों का डायग्राम बनाएंगे। I hope कि आप सब समझ रहे होंगे। अगर बात कर लें हस्बैंड वाइफ फैमिली की, हस्बैंड वाइफ फैमिली की, तो इसमें आपको दिख रहा होगा किस तरह बनाया है। हस्बैंड वाइफ फैमिली का इस तरह बन जाएगा। राज्य जिला कॉलोनी, ये राज्य होगा, जिला होगा, कॉलोनी होगा। पृथ्वी ग्रह मंगल, ग्रह के अंदर क्या आ जाएगा, ग्रह के अंदर पृथ्वी आ जाएगा और मंगल आ जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा आपको मैं पढ़ा दूँ, आइए आप थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पढ़ा दूँ आपको हम फ्रांसीसी क्रांति क्या पढ़ा दें, जो है फ्रांसीसी क्रांति, देखिए फ्रांसीसी क्रांति की स्थापना सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में लुई चौदहवें सम्राट के शासनकाल में हुई थी। फ्रांसीसी की क्रांति की स्थापना सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में सम्राट लुई चौदहवें के शासनकाल में हुई थी। फ्रांसीसी क्रांति के समय मंत्री कार्ल बर्ट था और कंपनी का नाम था कंपनी डेस इंडिसे ओरिएंटलेस। फ्रांसीसी कंपनी को सरकारी कंपनी भी कहा जाता था, है ना। सोलह सौ चौंसठ में फ्रांसीसी क्रांति की स्थापना हुई और सड़सठ में सिक्सटी सेवन में प्रथम फ्रांसीसी अभियान दल भारत आया, जिसके नेतृत्वकर्ता फ्रांसिस कैरो थे। सोलह सौ सिक्सटी सेवन में प्रथम फ्रांसीसी दल भारत आया, जिसके नेतृत्वकर्ता फ्रांसीसी कैरो थे। फ्रांसीसी ने अपना प्रथम व्यापारिक कारखाना सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में सिक्सटी एट में सूरत में स्थापित किया और दूसरी पहली व्यापारिक कारखाना सोलह सौ अड़सठ में सूरत में और दूसरी व्यापारिक कोठी सोलह सौ एक साल बाद अड़सठ में सूरत में, सिक्सटी नाइन में मछलीपट्टनम में। मार्टिन द्वारा, ये वो इंपॉर्टेंट है, मार्टिन द्वारा पांडिचेरी में फोर्ट लुई नामक किला स्थापित हुआ। मार्टिन द्वारा पांडिचेरी में फोर्ट लुई नामक किला स्थापित हुआ। अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य लड़े गए युद्ध को कर्नाटक के युद्ध के नाम से जाना जाता था, है ना। अंग्रेजों और फ्रांसीसियों। अब बात कर लें कर्नाटक के तीन युद्ध हुए थे, है ना। तो प्रथम कर्नाटक युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस तक। सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस तक प्रथम युद्ध हुआ। प्रथम कर्नाटक युद्ध जो है ऑस्ट्रिया युद्ध की समाप्ति के बाद <clears throat> प्रथम कर्नाटक युद्ध जो है यह युद्ध ऑस्ट्रिया युद्ध की समाप्ति के बाद एक्सला सैपेल संधि के माध्यम से समाप्त हो गया, है ना। यह युद्ध भी साथ साथ चला था, ऑस्ट्रिया युद्ध भी और कर्नाटक युद्ध भी साथ साथ चला था। ये कर्नाटक का युद्ध जो है ऑस्ट्रिया युद्ध के समाप्ति के बाद एक्सले सैपेल संधि के माध्यम से प्रथम कर्नाटक युद्ध समाप्त हो गया, है ना। द्वितीय कर्नाटक युद्ध कब हुआ था? ठीक है, पहला हुआ छियालीस से अड़तालीस, सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस, फिर उनचास से चौवन, फिर सत्तावन से तिरसठ, है ना। द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो है नवाबी पद को लेकर प्रारंभ हुआ और बिना किसी निर्णय के समाप्त हो गया। इसमें ही कौन से थे? नासब जंग का मुजफ्फर मुजफ्फर मुजफ्फरदार जंग थे और चांदा शाह था। तृतीय कर्नाटक युद्ध जो है हमने बता ही दिया सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ तिरसठ। इस युद्ध के दौरान वांडीवास के निर्णायक लड़ाई लड़ी गई और पेरिस की संधि के द्वारा यह जो है तृतीय कर्नाटक युद्ध समाप्त हुआ था। और प्रथम कर्नाटक युद्ध कौन से संधि के समाप्त हुआ था? तो प्रथम कर्नाटक युद्ध जो है, प्रथम कर्नाटक युद्ध जो है ऑस्ट्रिया युद्ध की समाप्ति के बाद एक्सला सैंपल ये खिला सैपल संधि के माध्यम से समाप्त हुआ था, है। उसके बाद आता है वांडीवास का युद्ध 22 जनवरी सन 1760, 22 जनवरी सन 1760 ईस्वी में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य लड़ा गया था। अच्छा, कर्नाटक का युद्ध जो भी, कर्नाटक का युद्ध भी अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच लड़ा गया था, है ना। कर्नाटक के बीच भी अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच लड़ा गया, कर्नाटक युद्ध नाम जाना जाता है। और वांडीवास का युद्ध भी अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच लड़ा गया, लेकिन इसमें ब्रिटिश सेना का नेतृत्वकर्ता आयर कूट था और फ्रांसीसी क्रांति का नेतृत्वकर्ता काउंट लाली कर रहा था। और इसमें हमेशा अंग्रेज जीते और अंग्रेज जीत गए और भारतीय फ्रांसीसी जो है भारतीय व्यापार से बाहर हो गए। ईस्ट इंडिया कंपनी के बंगाल के नवाब, देखिए बाबर से मुगल साम्राज्य शुरुआत होता है, अंत होता है औरंगजेब से। 1526 से 1707 तक औरंगजेब का बेटा बहादुर शाह प्रथम था, लेकिन औरंगजेब ने मुर्शिद कुली खां को स्वतंत्र बंगाल का संस्थापक घोषित कर दिया था, मुर्शिद कुली खां का। लेकिन औरंगजेब का पुत्र बहादुर शाह प्रथम था, इसने कहा मुर्शिद कुली खां बन ही गया है तो हमें क्या क्या करने की ज़रूरत है, ये काम करेगा मुझको टैक्स दे ही देगा, है ना। और शाह शुजा शाइस्ता शाह शुजा शाइस्ता खां मीर जुमला के समय बंगाल एक शक्तिशाली सूबे के रूप में समाप्त हुआ। अलीवर्दी खां ने मतलब काफ़ी विस्तार किया, है ना। ये मुर्शिद कुली खां तो स्वतंत्र बंगाल संस्थापक था, लेकिन उसके बाद अलीवर्दी खां ने बंगाल में बिहार उड़ीसा को शामिल कर लिया। अलीवर्दी खां ने अंग्रेजों के बारे में कहा था कि अंग्रेज उस मधुमक्खी के समान है, अगर उन्हें छेड़ा ना जाए तो शहद देंगे और छेड़ा गया तो डस डस कर मार देंगे, है ना। उसके बाद अलीवर्दी खां की मृत्यु के बाद उसका नाती, नाती बोले तो क्या, पुत्र का पुत्री का पुत्र सिराजुद्दौला, ये कम एज में सिराजुद्दौला बन गया था नवाब, है ना। बंगाल का नवाब बना दिया गया सिराजुद्दौला, बंगाल का नवाब देखिए बन गया था कम उम्र में। और सिराजुद्दौला के विरोधियों में कौन सा था? पूर्णिया नवाब शौकत जंग, मतलब सिराजुद्दौला का ऑपोजिशन कौन कर रहे थे? शौकत जंग, घसीटी बेगम, राय दुर्लभ, जगत सेठ, सेनापति मीर जाफर। शौकत जंग, घसीटी बेगम, राय दुर्लभ, जगत सेठ, मीर जाफर। चलते हैं मनिहारी का युद्ध का वक्त अक्टूबर सत्रह सौ छप्पन में, मीन्स प्लासी के युद्ध से पहले तेईस जून सन सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी हुआ, लेकिन इससे पहले एक सत्रह सौ छप्पन में मनिहारी का युद्ध हुआ। और मनिहारी का युद्ध किसके बीच हुआ? यह युद्ध बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और, क्योंकि आप जो है शौकत जंग कर रहे थे, तो सिराजुद्दौला और शौकत जंग के बीच हुआ, जिसमें विजय सिराजुद्दौला ही जीत गया। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। कलकत्ता पर अधिकार करने के उद्देश्य से, कलकत्ता पर अधिकार करने के उद्देश्य से पंद्रह जून सत पंद्रह जून सत्रह सौ छप्पन को, पंद्रह जून सत्रह सौ छप्पन को सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम नामक किले जो कलकत्ता में है, कलकत्ता पर कंट्रोल भौकाल बनाने, कलकत्ता पर अधिकार करने के लिए पंद्रह जून सत्रह सौ छप्पन को सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम नामक किले पर आक्रमण किया और अंग्रेज वहाँ से चल भाग गए। कहाँ? ज्वारग्रस्त फुल्टा द्वीप में जाकर शरण ली। तो सिराजुद्दौला ने क्या किया कि काल कोठरी घटना या ब्लैक ट्रेजेडी या काल त्रासदी, वो जानते क्या हुआ? 20 जून को बंद किया और 21 जून को खोला। सत्रह सौ छप्पन को नवाब सिराजुद्दौला द्वारा बंदी बनाकर लाए गए चार सौ छियालीस, चार सौ छियालीस कैदियों को एक घटन घुटन युक्त कमरे में बंद कर, जिसमें से 21 केवल जिंदा बचे। यह घटना काल कोठरी घटना के नाम जानी थी। इस, इसकी जो जानकारी है, संपूर्ण जानकारी की हालवेल नामक अंग्रेज ने दी थी। और प्लासी युद्ध कब हुआ था? तेईस जून सन सत्रह सौ सत्तावन को लाल किले वहाँ पे टहला था। गौतम बुद्ध की मौसी कौन थी? प्रजापति गौतमी, प्रजापति गौतमी थी और घसीटी बेगम थी। औरंगजेब का पुत्र तो हो ही गया है ना। बस, thank you. और जो है थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये जो ये बन गया है, ये उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है, है ना। अब जो बीच की लाइन होती है इसको बोलते हैं विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा या जीरो डिग्री रेखा। ऊपर उत्तरी ध्रुव है, नीचे क्या है? दक्षिणी ध्रुव। तो उत्तरी ध्रुव में क्या है? कर्क रेखा, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा। नीचे क्या है? नीचे है मकर रेखा, साढ़े तेईस डिग्री, है ना। अब और थोड़ा सा बता लें आपको हम, ये हो गया विषुवत रेखा, ऊपर कर्क रेखा, नीचे मकर रेखा। ऊपर है का साढ़े छाछठ डिग्री पे क्या है? आर्कटिक वृत्त, नीचे है अंटार्कटिका वृत्त, है ना। अब ऊपर ये सब ठंडा ठंडा है, है ना। यहाँ पे क्या है? शीतोष्ण कटिबंध, यहाँ पर भी शीतोष्ण कटिबंध। अच्छा, ये ठंडी, यहाँ ठंडी है। और थोड़ा सा बता दें आपको हम कि विषुवत रेखा, ये हमारी विषुवत रेखा है, ये ध्रुव हमारे हैं, ये क्या है? हमारे ध्रुव हैं। तो विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने से तापमान में कमी आती है। विषुवत रेखा से ध्रुव जाने में तापमान में कमी आती है। कहने का मतलब है ये जो लाइन है उष्ण उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र जिसको बोलते हैं, मीन्स उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में बहुत गर्मी होती है। कहने का मतलब यहाँ पे टेम्परेचर बहुत अधिक होता है। तभी तो मैंने कहा कि विषुवत रेखा से ध्रुव में आने पर तापमान में कमी आती है, मीन्स यहाँ पर तापमान की अधिकता है। तो जहाँ पे तापमान की अधिकता वहाँ पे क्या कहेंगे? उष्ण कटिबंधीय। ये जो विषुवत रेखा से जो दोनों बीच का पॉइंट जो लाल से किया है, ये हमारा बहुत ही गर्म होता है। और गर्म वाले को क्या कहते हैं? उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। तो विषुवत रेखा से ध्रुव जाने पर तापमान में कमी आती है। और, और आपको बता दें कि जो साढ़े तेईस डिग्री यहाँ पे है, मैं बताया आपको कि इसके बीच का, तो मतलब मतलब अगर कोई पूछे क्या बताओगे आप, तो दोनों गोलार्धों के साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश रेखाओं के बीच का क्षेत्र जो है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहलाता है, है ना। अगर इसी तरह आपसे कोई कर ले कि शीतोष्ण कटिबंध, ये जो उसके ऊपर जो शीतोष्ण कटिबंध है, इसके नीचे भी शीतोष्ण कटिबंध, इसको हम बोलते हैं अंटार्कटिका भी ऊपर बोलते हैं आर्कटिक बेल्ट। तो इसका विस्तार दोनों दोनों गोलार्धों में साढ़े तेईस डिग्री से, ये देखो साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े छाछठ डिग्री के बीच पाया जाता है शीतोष्ण कटिबंध। इन भागों में दिन रात की अवधि बराबर होती है। इन दोनों भागों में दिन रात की टाइम जो है अवधि बराबर होती है। इस क्षेत्र में ना तो बहुत अधिक गर्मी पड़ती है और ना ही बहुत अधिक सर्दी पड़ती है। किसमें? शीतोष्ण कटिबंध में, है ना। अब ये साढ़े साढ़े छाछठ डिग्री हो गए। साढ़े छाछठ डिग्री के ऊपर जो इसे बना है ये क्या है? ठंडी है। तो साढ़े छाछठ डिग्री से ध्रुवों के बीच जो है वो ठंडी पड़ती है, इसको क्या बोलेंगे? शीत कटिबंध, है ना। तो साढ़े छाछठ डिग्री से ध्रुवों के केंद्रों के बीच जो यहाँ पर सूर्य की किरणें तिरछी होती हैं और यहाँ पर शीत कटिबंध होता है। यहाँ दिन रात की अवधि 24 घंटे से कुछ अधिक होती है। यहाँ पर दिन रात की जो अवधि हो, ड्यूरेशन होती है वो 24 घंटे से कुछ अधिक होती है। ध्रुवों के पास छः माह का दिन तथा छः माह की रात का समय होता है। ध्रुवों के पास छः माह का दिन तथा छः माह की रात का समय होता है। इस क्षेत्र में सूर्य कभी लंबवत नहीं हो पाता है। और बता दूं वायुदाब क्या है? प्रति इकाई क्षेत्रफल पर पड़ने वाले भार को हम क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। वायु दाब की सर्वप्रथम खोज ग्यूरिक ने की थी। कौन की थी? ग्यूरिक ने की थी। वायु दाब को मापने वाले यंत्र को बैरोमीटर कहते हैं। समदाब किसे कहते हैं? समदाब रेखा या आइसोबार लाइन। समदाब रेखा या आइसोबार लाइन समान वायुदाब वाले क्षेत्रों को मिलाने वाली रेखा को समदाब रेखा कहते हैं। पृथ्वी तल पर सर्वाधिक वायुदाब होता है और ऊंचाई के साथ साथ वायुदाब में कम आता है। इस तरह आपने सुना होगा कि पहाड़ों पर खाना बनाना कठिन है क्योंकि वहाँ पे वायुदाब कम हो जाता है। वायुदाब कहने का मतलब कम हो जाता है, मीन्स क्या? टेम्परेचर कमी आती है, मीन्स खाना देर तभी पकेगा। अगर टेम्परेचर हाई हो तो खाना जल्दी पक जाएगा। कहने का मतलब है तापमान और वायुदाब ये एक दूसरे के क्या है? अपोजिट है। तो पृथ्वी तल पर सर्वाधिक वायुदाब होता है, इसीलिए तो पृथ्वी पर जल्दी खाना बन जाता है इन कंपेयर टू पहाड़ पे, क्योंकि पहाड़ पर वायुदाब कम हो जाता है। वायुदाब कम कम हो जाता है तो खाना देर में पकेगा, है ना। और अगर बात कर लें कि वायुदाब सौ फीट पर।